Unmet needs of students. हमने पिछली स्लाइड्स में ये जिक्र किया था कि ड्रेकस जो है उसने अपना लॉजिकल कॉन्सिक्वेंसेस का जो मॉडल है वो unmet needs and desires of students पर बेस किया है, और ये जो मॉडल है it derives its roots from Adler's theory. आइए देखते हैं कि एडलर जो है उन्होंने अनमेट नीड्स के बारे में क्या बात की है। Adler was a very famous philosopher and a psychiatrist, और उन्होंने ये बात सामने रखी कि जो भी बच्चा है उसको उसके सोशल कॉन्टेक्स्ट में देखना बहुत ज़रूरी है। सोशल कॉन्टेक्स्ट का मतलब है कि वो बच्चा कहाँ पैदा हुआ, वो कहाँ पर उसने परवरिश पाई और वो कैसे स्कूल में जा रहा है और वहाँ का जो सोशल कॉन्टेक्स्ट है वो क्या है। तो कोई भी जो बच्चा है वो जब बड़ा होता है तो उसका जो इन्वायरमेंट है, उसके जो आसपास का माहौल है, उसको जानना जो है वो बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि बहुत सी ऐसी ख्वाहिशात हैं जो वो माहौल जो है वो बच्चे को दे नहीं सकता और उसकी वजह से बच्चों में फ्रस्ट्रेशन जो है वो आ जाती है। तो सोशल कॉन्टेक्स्ट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो एडलर है उन्होंने इस चीज़ के ऊपर बहुत फोकस किया कि ये तक जानना ज़रूरी है कि पेरेंट की एजुकेशन क्या है, पेरेंट्स जो हैं वो कितने एजुकेटेड हैं, अगर जो बच्चे हैं उनका अपने सिबलिंग्स में क्या नंबर है, वो क्या वो सबसे बड़े हैं, क्या वो दरमियान में हैं या वो सबसे छोटे हैं, इससे भी जो बिहेवियर पैटर्न्स हैं उनके ऊपर बेहद फर्क पड़ता चलता है। और लाइफस्टाइल्स क्या हैं, how are they living within a society, that also makes a huge difference towards the needs that are met और the needs that remain unmet. So that also is extremely important, क्योंकि एडलर का यह ख्याल है कि जो इंडिविजुअल है उसके लिए सोशल रिकग्निशन बहुत ज़रूरी है। That is one chief demand of every individual who exists in a society. इसके लिए इन तमाम बैकग्राउंड्स का जो है वो जानना एक स्कूल के लिए और खसूसी तौर पर टीचर के लिए बहुत ज़रूरी है। बाज़ औक़ात पेरेंट्स जो हैं वो एक ख़ास बच्चे को प्रेफर करते हैं और बाज़ औक़ात some children they get neglected at home और उसकी जो फ्रस्ट्रेशन है बाज़ औक़ात वो स्कूल में आकर निकलती है। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है जानना कि बच्चे जो हैं वो कैसे घर से आ रहे हैं, कैसे माहौल से आ रहे हैं और जो पेरेंट्स हैं वो कितने एजुकेटेड हैं और पेरेंट्स जो हैं क्या वो कोई बच्चों में प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट तो नहीं करते। बाज़ औक़ात जेंडर में ट्रीटमेंट, प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट होता है। बाज़ घरों में जो लड़का है उसको प्रेफर किया जाता है या बाज़ घरों में लड़की को प्रेफर किया जाता है। तो इसलिए इन सब चीज़ों का स्कूल को जानना बेहद ज़रूरी है। And the school should consider that an individual's particular behaviour is based on the kind of environment that that individual is coming from.
इसमें यह जानना बहुत ज़रूरी है कि जब हमारी तमाम ज़रूरियात पूरी हो रही हैं, so we are happy human beings, which means that way we will display positive behaviors because our basic needs are met. तो वो तालिब इल्म जो कि अच्छा बिहेवियर शो कर रहे हैं, हो सकता है कि उनकी तमाम ज़रूरियात जो हैं वो पूरी हो रही हैं, वो जिस माहौल से आ रहे हैं। इसी तरह वो बच्चे who feel discouraged, who are frustrated, वो बच्चे जो हैं their basic needs are not met and they will definitely behave in a very odd manner when it comes to the classroom. वहां पर वो अपने आप को जब दूसरों के साथ कंपेयर करते हैं, जब वो देखते हैं कि उनके जो साथी तलबा हैं उनकी तो ज़रूरियात पूरी हो रही हैं मगर उनकी नहीं हो रही, so automatically frustration sets in. और उसमें यह होता है कि फ्रस्ट्रेशन में आकर बच्चे जो हैं वो ऑड बिहेवियर्स जो हैं वो डिस्प्ले करते हैं। अब जो बिहेवियर्स हैं वो जानना बहुत ज़रूरी है टीचर के लिए कि वो बिहेवियर्स क्या हैं, और टीचर जो है उसको बहुत पर्टिकुलर होना चाहिए ये देखने के लिए कि उसके क्लासरूम में हो क्या रहा है। वो बच्चे जो ऑड बिहेवियर्स डिस्प्ले कर रहे हैं वो कौन है। उसके लिए ये बहुत अहम है कि बच्चों की जो बेसिक नीड्स हैं उनको देखा जाए और ये जाना जाए पेरेंट्स से और दूसरे केयर गिवर से कि बच्चों की जो है वो सोशल हिस्ट्री क्या है, because on that social history is built other behavior patterns of students that are displayed in the classrooms.